दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा कि कुवारी लड़कियां अपने पैर में काला धागा बांद कर रखती हैं पर क्या आपने कभी सोचा है कि वे ऐसा क्यों करती है ऐसी क्या वज़ा है जिसके चलते वे अपने पैरों में काला धागा बांदती है यदि आपको ये बात नहीं पता तो आज मैं आपको इस वीडियो के मार्ध्यम से बताने वाला हूँ आखिर लड़कियां क्यों धारन करती हैं काला धागा अपने पैर में अक्सर ऐसा होता है कि कोई खूसुरत लड़की अचानक बीमार हो जाती है जबकि उनको कोई बिमारी नहीं होती उनको किसी की बुरी नजर लग जाती है या फिर कोई नकारत्मक शक्ती उन पर प्रभाव डालना शुरू कर देती है इसलिए लड़कियां नकारत्मक चीजों से बशने के लिए अपने पैरों में काला धागा बांती है साथ ही उनको कोई बुरा सपना ना आए ये वजह भी इसके पीछे गिनी जाती है दोस्तों खुबसूरत लड़कियां अपने खुबसूरती को बुरी नजर से बचाने के लिए ही अपने पैर में धागा बांती है वैसे आपने देखा होगा कि लोग बुरी नजर से बचने के लिए काले धागे का इस्तमाल करते हैं वैसे ये बात तो एकदम सही है कि लड़कियां बुरी नजरों से बचने के लिए अपने पैर में काला धागा बांती है पर आजकल की लड़कियां ऐसी भी हैं जो अपना फैशन बना कर ऐसा करती हैं लेकिन उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए तो अब आप समझ गए होंगे की लड़कियां अपने पैरों में काला धागा बांती हैं ये कोई फैशन नहीं बलकि इसकी पीछे की ये प्रमुक वजाएं हैं जिसकी वज़े से लड़कियों को ऐसा करना पड़ता है दोस्तों क्या आपको मालुम था कि लड़कियां क्यों बांती हैं अपने पैर में काला धागा आप ज़रू मुझे कमल शेक्षे में लिखकर बताएं इस वीडियो के लिए इतना ही मिलता होने वीडियो के साथ तब तक अपना ख्याल रखिएगा